Hello everyone, welcome to love kitchen. अभी आपको एक बड़ा सा कटहल दिख रहा है और यहाँ पे थोड़ा सा चिकन दिख रहे हैं। तो आप सोच रहे हो क्या बनने वाले हैं? जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सोचा है। आज चिकन और कटहल से बनेंगे एक बहुत ही यूनिक रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और जो लोग कटहल खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं उनके लिए तो ये बहुत स्पेशल रेसिपी होने वाले हैं। तो इस तरीके से बना के अगर उनको देंगे चिकन और कटहल एक साथ में तो उंगलियां चाटते हुए खाएंगे ये कटहल की सब्जी। तो कैसे बनाना है वो देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने बड़ा सा एक कटहल तो ले लिया है, लेकिन मैं इसे काट के लगभग आधा किलो कटहल ले लूँगी। तो मैं काट के छील के आपको दिखा रही हूँ। कटहल को मैंने ऐसे मीडियम साइज में कटिंग कर लिया है। आप छोटे बड़े अपने हिसाब से कटिंग कर सकते हो। और मैंने इसके अंदर रेशे नहीं अलग किया है क्योंकि ये एकदम नरम है, ज़्यादा मजबूत अंदर का बिया भी नहीं हुआ था, इसीलिए तो आप चाहे तो अलग कर सकते हैं। तो आधा किलो यहाँ पे कटहल है और आधा ही किलो मैंने चिकन ले लिया है। तो कटहल को बॉईल कर लेते हैं। कढ़ाई में डाला है मैंने दो गिलास पानी और अभी कटहल का पीसेस डाल रही हूँ। तो अभी डालते ही हाफ टी स्पून मैं नमक डाल के एक बार बॉईल कर लूँगी ताकि एक बॉयल आ जाए, बस इससे ज़्यादा नहीं करना है, एकदम उबाल के कुक कर नहीं लेना है। तो इसे बॉईल करना ज़रूरी है इसीलिए क्योंकि कटहल के अंदर तो काफ़ी सारा गम रहते हैं, तो अगर ऐसे ही बना देते तो उसके हल्का सा कड़वाहट आते हैं जो अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो एक बार बॉयल आ चुके हैं, इसका जो भी गम है वो ऊपर अलग से तैरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। तो अभी हो चुके हैं। गैस को ऑफ कर लिया है, पानी को छान के नॉर्मल वाटर से धुल लेना है। मसाले में क्या लग रहा है देख लेते हैं एक बार। लहसुन के कलियाँ ले लिया है ढेर सारा, लगभग बीस तक यहाँ पे है। और हरा मिर्चा ले लिया है, तीखा बिल्कुल स्वाद अनुसार डेढ़ इंच अदरक और एक बड़े साइज प्याज जिसे ग्राइंडर में पेस्ट कर लेना है। और ये है खरबूज के बीज जिसे मगज के बीज कहते हैं, चाल मगज कहते हैं, मक्स मिलन भी कहते हैं इंग्लिश में। और यहाँ पे दो चम्मच, यहाँ पे टू टेबल स्पून ले लिया है जीरा पाउडर। तो जीरा पाउडर थोड़ा सा दरदरा है तो एक साथ में डाल के ग्राइंडर में पेस्ट कर लेंगे। और आपको अगर ये मगज के दाने ना मिले तो आप इसके जगह टू टेबल स्पून पोस्त के दाना यूज़ कर सकते हैं। पेस्ट कर लेंगे। शुरू करते हैं रेसिपी को। कढ़ाई में कुकिंग ऑयल डाल दिया है और अब डाल रही हूँ इसमें तड़का। तो यहाँ पे हाफ टी स्पून जीरा ले लिया है और दो छोटी इलायची ले लिया है जिसे मैंने कूट लिया है ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छे से आ जाए। और थोड़ा सा दालचीनी ले लिया है जिसे तोड़ लिया है और एक लौंग मैंने डाला है। तो अभी तड़का लगाते हैं, हल्का सा ब्राउन होने के बाद यहाँ पे तेज पत्ती डाला और एक बड़े साइज प्याज को मैंने ऐसे चॉप करके डाल दिया। तो इसे फ्राई कर लेना है अच्छे से, तेल में मिक्स्ड हो चुके हैं। मीडियम टू स्लो फ्लेम में रखते हुए प्याज को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग फ्राई होने के बाद एक टमाटर चॉप करके मैंने डाल दिया है। तो इसी तरीके से डालने से जो ये टमाटर से जो जूस निकलेंगे वो अच्छे से सूख जाने के बाद अब मैं डाल रही हूँ इसमें चिकन का पीसेस। तो आप ये सोच रहे हो चिकन का पीसेस सबसे पहले ही क्यों, मसाला क्यों नहीं? तो इस तरीके से जब चिकन डालेंगे, क्योंकि ये चिकन में से पानी निकलेंगे, वो पानी पहले ही सूख जाएंगे और चिकन अच्छे से थोड़ा फ्राई होने लगेंगे, तो वो टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून नमक डाल दिया है। नमक बिल्कुल ही स्वाद अनुसार है, तो पूरा रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून नमक एक साथ में डाल दिया है। तो यहाँ पे मिक्स कर लेते हैं। लगभग दो से तीन मिनट के बाद ये पानी सूख जाएंगे और चिकन थोड़ा हल्का सा फ्राई होने लगेंगे। इससे ज़्यादा हम लोगों को फ्राई नहीं करना है। चिकन में से जो भी पानी निकला था वो सूख चुके हैं। अब मैं डाल रही हूँ पेस्ट किया हुआ मसाला और डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे जो मगज के बीज डाला गया है उसकी डालने से ये ग्रेवी के अंदर बहुत ही थिकनेस आते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के देखें, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं half teaspoon Kashmiri red chilli powder डाल दिया है, जिससे कलर बहुत ही बेहतरीन आएंगे। यहाँ पे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल दिया है। अच्छे से मिक्स्ड कर लेना है और गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर देना है और अच्छे से भून लेना है एक दो बार बीच बीच में चलाते हुए। तो यहाँ पे हल्का सा तेल छोड़ा है। अब मैं डाल रही हूँ पीसेस किया हुआ कटहल। तो यहाँ पे कटहल तो बिल्कुल भी कुक नहीं हुआ है, बस एक बार बॉयल कर लिया गया है। तो अभी इस वक्त भूनने से मसाला का फ्लेवर कटहल के अंदर अच्छे से पहुंच भी जाएंगे और कटहल और चिकन दोनों ही समान मात्रा में कुक हो जाएंगे, कोई भी टूटेंगे नहीं, ना ही चिकन टूटेंगे और ना ही कटहल। और कटहल पहले से डाल दिए जाते तो वो एकदम टूट फूट के मिल जाते, तो कटहल का पीसेस का नामो निशान नहीं रहते हैं। तो इसीलिए इस टाइम कटहल के पीसेस ज़रूर ऐड करना है। तो अच्छे से मिक्स्ड कर ले रही हूँ और अब जब हल्का सा मसाला यहाँ पे सूख चुके हैं तो गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो कर देना है, नहीं तो नीचे से मसाला जलना शुरू हो जाएंगे। कितना भी मसाला डाल दे, कितना भी क्वांटिटी में डाल दे, लेकिन मसाला अगर अच्छे से नहीं भूनेंगे तो वो बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं बनेंगे। और यही एक मेन इंपॉर्टेंट कारण रहते हैं जिससे हर बार सब्जी बनाया जाए, हर कोई के हाथ के सब्जी के स्वाद अलग बनते हैं, क्योंकि मसाला जितने अच्छे से भूना जाए, मसाला जल भी ना पाए और अच्छे से भून लिया जाए तो उससे ही सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो इस तरीके से बहुत ही अच्छे से मसाला भून लेना है। अब कब पता चलेगा कि यहाँ पे मसाला भून चुके हैं, तेल छोड़ने लगेगा और जितना भी मसाला है वो चिकन और ये कटहल के पीसेस के साथ चिपकने लगेंगे, एकदम कोट हो जाएंगे, तब हमें पता चलेगा कि ये मसाला बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं। भूनना तो कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं डाल रही हूँ पानी और पानी मैं डाल रही हूँ तीन गिलास। तीन गिलास पानी डालना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए क्योंकि ये चिकन अंदर तक, ये हड्डी तक पकना चाहिए, अंदर से बिल्कुल ही कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो इसी तरीके से पानी डाल देना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल ही कर देना है अब हाई हाई फ्लेम में रख देना है। और मैं अभी ढक दूंगी जब तक ये ग्रेवी कम ना हो जाए, और बीच बीच में एक दो बार चला लेना है।
ये भी यहाँ पे काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं और मैंने एक दो बार चला लिया था बीच में ही। तो मुझे तो इस हिसाब से ग्रेवी रखना है। आपको थोड़ा सा और कम ग्रेवी पसंद है तो आप बिल्कुल ही कम कर ले सकते हैं। तो अब मैं डाल दूँगी इसमें फ्लेवर के लिए गरम मसाला पेस्ट किया हुआ। आप अपने फेवरेट जो भी गरम मसाला है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है और अच्छे से मिक्स्ड कर ले रही हूँ। और मैंने कौन सा गरम मसाला यूज़ किया है वो भी मैं आपको एक बार दिखा दे रही हूँ।
नौ यहाँ पे है छोटी इलायची, नौ से दस यहाँ पे लौंग है, चार से पाँच काली मिर्च है, एक दालचीनी का टुकड़ा जिसे मैंने गीला पेस्ट करके डाला है। और यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। गैस को फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है एक मिनट के लिए, ताकि तेल है और कलर है ऊपर आ जाए उभर के और देखने में बहुत ही अच्छा लगे। गैस को मैंने ऑफ़ कर लिया है और सर्विंग बाउल में मैं सर्व करके दिखा रही हूँ ये टेस्टी सा कटहल और चिकन की रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने गार्निश कर लिया है जिससे कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहे हैं। तो कैसा लगा है ये यूनिक सा कटहल और चिकन की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया है तो अभी तक तो आपने सब्सक्राइब कर लिए होंगे, अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो देर किस बात की, जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि ऐसे ही यूनिक रेसिपी आपको मिलते रहे। वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया है ना तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि मैंने ये वीडियो बहुत ही प्यार से बनाया है आपके लिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.